Hey everyone, good morning and welcome back to my new blog. तो जी ये वाली जो वीडियो है ना, ये है वेडनेसडे Morning की, और इस वाली वीडियो में ना मैं आपके साथ सुबह से लेके इवनिंग तक का फुल रूटीन जो है ना वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और सुबह उठ के मैंने बच्चों को भेज दिया था स्कूल, और सुबह मैं उठ गई थी छः बजे ही, क्योंकि छः बजे अपना जैसे मतलब शादी से आए ना तो थोड़ा सा टाइम लगेगा रूटीन में आने के लिए। पहले तो मैं साढ़े पाँच बजे उठ जाती थी, उठ के फिर मैं छत पे भी जाती थी, वॉक वगैरह भी करती थी। लेकिन ये है कि शादी से आए हैं, थोड़े थके से भी हैं, थकावट भी है, और सफ़र करके वैसे भी थकावट हो ही जाती है, तो इस करके ना थोड़ा सा उठने में लेट हो जा रहा है। तो मैं छः बजे उठ के फिर लग जा रही हूँ बच्चों को भेजने की तैयारी में। सबसे पहले तो मैं अपने हाथ मुँह धो के पानी वगैरह अपना जो भी मैं पीती हूँ वो वो पी के फिर बस लग जाती हूँ किचन में बच्चों को भेजने की तैयारी करने के लिए, उनके लिए ब्रेकफास्ट वगैरह बनाने के लिए। तो क्योंकि गर्मियों के दिन है ना, आजकल बच्चे खाने में ना बहुत नखरे करते हैं। एक तो गर्मी की वजह से भी भूख में थोड़ा बहुत ये रहता है कि कुछ खाने का मन करता नहीं है, तो फिर उनकी फरमाइश पे ही मुझे बनाना पड़ता है। अगर दोनों ने अलग-अलग अपनी कुछ चीज़ बता दी हो ना, तो फिर दोनों को अलग-अलग ही बना के देना पड़ता है मुझे, जो भी वो बताएँ तो। तो फिर बस सुबह उठ के मैं किचन का ही काम पहले कर लेती हूँ। और घर की साफ़ सफाई का तो ये रहता है कि जब सारे चले जाते हैं ना, उसके बाद ही साफ़ सफाई करने में अच्छा लगता है। मतलब एक ये रहता है ना कि हाँ अब हम साफ पोछा लगा रहे हैं तो चलो कोई चलने वाला नहीं है, गीले फर्श पे कोई नहीं चलेगा अभी, तो बस ये रहता है थोड़ा सा। तो सब चले जाते हैं ना, फिर ही मैं पोछा वगैरह लगाती हूँ, साफ़ सफाई करती हूँ। तो देखिए शादी से आने के बाद ना मैंने सोफ़े को अच्छे से मतलब इसकी जो भी इसके ऊपर डस्ट वगैरह बैठती है ना, उसको मैंने अच्छे से साफ़ नहीं किया था। तो ये मेरे पास ना कपड़े धोने का ब्रश है, तो ये वैसे तो काम आता नहीं, मशीन में कपड़े धुलते हैं, लेकिन इससे ना मैंने सोफ़ा एक दिन वैसे मैं ट्राई करके देखती थी कि चलो इसमें इतनी सारी मिट्टी है कैसे झाड़ूँ मैं, तो एक दिन मैं वैसे ही ब्रश के साथ इसके साथ करने लग गई और बड़ी अच्छे से इसकी मिट्टी जो है ना वो निकल गई, काफ़ी सारी डस्ट निकली। तो फिर अब मैं इसी से ही ना पूरे सोफ़े को साफ़ कर लेती हूँ, काफ़ी अच्छे से साफ़ हो जाता है। अच्छा, मैंने सोफ़े वगैरह को अच्छे से साफ़ कर लिया था और टाइम तो फिर हो ही जाता है खाना खाने का भी, लेकिन ये है कि नहाने से पहले खाना खाने का भी मन नहीं करता, और सुबह सुबह ना आजकल वैसे भी भूख नहीं लग रही। तो बस फिर सोचा कि क्यों ना पहले मैं फ्रूट ही खा लूँ, क्योंकि काम बहुत सारा है तो मुझे काम भी करना है और नहाने तो मेरा नहाना तो पता नहीं कब होगा, उसके बाद ही मैं खाना खाऊंगी। तो बस कुछ फ्रूट्स वगैरह मैंने खा लिए थे यहाँ पे, और फिर उसके बाद लगी थी काम करने। ये रहता ना कि थोड़ा चलो पेट में कुछ गया है तो एनर्जी रहेगी काम करने की भी।
तो ये टेबल जो है ना सोफ़े का मैंने बाहर निकाल दिया था क्योंकि सोफ़े मुझे बड़े अच्छे से साफ़ करने थे आज मतलब अच्छे से ड्राइंग रूम की जो है ना वो कहते हैं ना डीप क्लीनिंग मैंने कर दी है बढ़िया से। और ड्राइंग रूम की क्या मैं मतलब बारी बारी सारे रूम की, बाथरूम की, दूसरे बाथरूम की हर एक मतलब जगह की ना अच्छे से सफ़ाई जब तक नहीं करूँगी ना तब तक मुझे चैन नहीं आएगा। तो बस शुरू हो गई हूँ मैं आज से ही और बारी बारी अब सारे घर की सफ़ाई मैं करूँगी। तो अभी सुबह का मैंने ये सोचा था कि सुबह तो मैं ड्राइंग रूम की करूँगी, सोफ़ा वगैरह जो है वो अच्छे से साफ़ करूँगी और शाम के टाइम फिर मैं करूँगी अपनी अलमारी साफ़। तो फिर मैंने सुबह का तो ये काम कर लिया था और शाम की रही थी अब, क्योंकि कपड़े वगैरह भी कल धोए थे ना, उनको भी मेरे को फ़ोल्ड करना था। तो बस ये सारे काम निपटा के फिर करे थे मैंने कपड़े फ़ोल्ड और शाम को मैंने अलमारी भी अपनी साफ़ कर ली थी। तो ये वाला जो टेबल है ना, भारी नहीं है इतना ज़्यादा, वैसे मतलब हल्का ही है, लेकिन इसके जो मतलब ये जो कांच है ना इसके ऊपर रखा हुआ, इसकी वजह से ये भारी हो जाता है। तो उसको मैं ऐसे ही घसीटते हुए ले जाती हूँ, अंदर बाहर कर देती हूँ। उठाने की तो हिम्मत रहती नहीं है, पहले कांच उठाओ फिर उसको कहीं सेफ जगह में रखो, फिर टेबल उठाओ। तो तो इसको मैंने बाहर निकाल दिया था फ़िलहाल टेबल को और फिर मैंने सोफ़े को अच्छे से साफ़ कर लिया था बिल्कुल। पहले उसको ब्रश के साथ झाड़ा था और ये जो मैंने बाल्टी रखी हुई ना, इसमें मैंने सर्फ वाला पानी लिया था, ये कपड़े को भिगो के और अच्छे से सोफ़े को मतलब अच्छे से साफ़ कर लिया था एक गीले कपड़े के साथ भी। तो ना काफ़ी अच्छे हो गए थे वो। और मिट्टी मिट्टी वाले ना मेरे से तो सही बताऊँ तो बैठा भी नहीं जाता और बच्चे बैठते हैं ना, मुझे वो भी अच्छा नहीं लगता कि मिट्टी वाले इस पर बैठे हो, क्योंकि यहाँ पे ना काफ़ी मिट्टी आती है इन दिनों में तो खासकर। तो मैंने ड्राइंग रूम की तो अच्छे से क्लीनिंग कर ली है, झाड़ू भी मैं यहाँ पे पहले लगा चुकी थी और अब मैं बाकी घर में झाड़ू लगाऊंगी और फिर इसके बाद मैं करूँगी पोछे का काम। पोछा लगाना है मुझे अच्छे से। और आज बस यही काम था मुझे, क्योंकि कपड़े तो मैं एक दिन पहले ही धो चुकी थी, तो बस ये था। लेकिन इस काम में भी ना काफ़ी टाइम लग गया था, क्योंकि ये काम भी मुझे ऊपर ऊपर से नहीं करना था, अच्छे से सफाई करनी थी मुझे। और नेक्स्ट डे के लिए मैंने सोचा कि मैं अंदर के जो दो रूम है ना वो साफ़ करूँगी, लेकिन ये हुआ था कि शाम को अलमारी साफ़ करते टाइम ना मैंने अपना जो बेडरूम है ना उसको भी साफ़ कर दिया था। अब मंदिर वाला रूम रह रहा है, वो अगले दिन मैं वो करूँगी। साथ ही करूँगी मैं बाथरूम की भी अच्छे से सफाई, क्योंकि आने के बाद ना मैंने बाथरूम भी अच्छे से साफ़ नहीं किए हैं।
तो सारे में झाड़ू मैंने लगा लिया था, डस्टिंग का काम भी मेरा हो गया था। और झाड़ू लगा के ना डस्टिंग का काम ही हो जाता है ना, उससे भी घर काफ़ी अच्छा साफ़ दिखने लग जाता है। मतलब पोछा लगाने से पहले भी बस एक झाड़ू लगा दो, डस्टिंग का काम कर। फिर पोछा लगाने में ना बड़ी बड़ा आनंद आता है कि कोई चीज़ इधर उधर नहीं बिखरी होती है, लेकिन जब झाड़ू लगाते हैं ना तो इतना गुस्सा आता है, कोई चीज़ वहाँ से उठानी है वहाँ से उठानी है, ये बड़ा झंझट रहता है। लेकिन पोछा जब लगाती हूँ तो सब नीट एंड क्लीन होता है, बस पोछा पोछा लगाओ और हो गया। तो बस पोछा मैंने सारे घर में लगा लिया था और लास्ट में ड्राइंग रूम की बारी आ गई थी। अच्छा, पोछा वगैरह लगाने के बाद फिर मैं नहा ली थी और बस थोड़ी देर के बाद ही आ गया था आरू भी। तो ये देखिए आरू की बहन आ गई है। और इसके बाद ना बच्चों को मैंने खाना वगैरह खिलाया था और थोड़ी देर मैं सो गई थी, बच्चे नहीं सोए थे, टीवी देख रहे थे। और अब मैं आपसे मिल रही हूँ शाम के चार बजे और बच्चे जा रहे हैं ट्यूशन। आरू को तो मैं छोड़ने जा रही हूँ और मयंक का ट्यूशन थोड़ी सी दूर है, वो अकेला चला जाता है, लेकिन तो ये तो अकेला ही जाएगा। लेकिन ये कि घर से निकलने का टाइम ना दोनों का सही। और अब मैं आई थी बच्चों को ट्यूशन छोड़ने के बाद और लगी थी अपनी अलमारी का काम करने की। देखिए जो मैंने सुबह सोच के रखा था ना कि शाम को करूँगी, और ये इतने ढेरों कपड़े थे ना आपकी, मतलब आपको ना मैं अभी एंड का दिखा रही हूँ जो अपनी अलमारी साफ़ करने का ना। तो इससे पहले मैंने ढेरों कपड़े उठाए हैं, फोल्ड फोल्ड तो मैंने सुबह ही कर दिए थे और वो जो चेयर पड़ी है ना इसके ऊपर रख दिए थे मैंने। सारे कपड़ों को मैंने अलमारी में रख दिया है और जो निकालने वाले कपड़े थे, बाहर निकालने वाले कपड़े थे अलमारी से, वो मैंने निकाल दिए हैं, उसको मैंने स्टोर रूम वाली अलमारी में रख दिया है। और अब मेरी अलमारी ना साफ़ हो गई है बिल्कुल, लेकिन ये है कि कितने दिनों के लिए हुई ये नहीं पता, क्योंकि बच्चे अपनी मर्ज़ी से कपड़े जब निकालते हैं ना तो फिर ये सारी अलमारी को गंदा कर देते हैं। क्योंकि फ़िलहाल हमारी पूरी फैमिली के कपड़े जो है ना इसी में ही हैं, हम दोनों के भी और बच्चों के भी। बच्चों की कोई अलग अलमारी है नहीं। स्टोर रूम वाली अलमारी में सोचती भी हूँ कि बच्चों के लिए उसको बना लूँ, लेकिन ये रहता है कि उसमें ना मेरे गर्मियों के मतलब टाइम, गर्मियों के टाइम में उसमें सर्दियों के कपड़े रख देती हूँ। जब सर्दियाँ आती हैं ना तो जो गर्मियों के कपड़े होते हैं ना हमारे, वो मैं उसमें रख देती हूँ, तो उस आ, में यूज़ आती है मेरे वो। और बेड में मैं कपड़े नहीं रखती हूँ बेड, क्योंकि बेड ना रज़ाई कंबल इन सब चीज़ों से ही भरा रहता है, तो बेड में जगह नहीं है, तो बस फिर स्टोर रूम वाली अलमारी में मैं कपड़े रखती हूँ जो हमें नहीं चाहिए होते हैं वो। तो इस करके ये वाली अलमारी बच्चों के साथ भी मतलब ये है कि बच्चों के कपड़े भी यहाँ पे रखे हैं ना, तो बच्चों की वजह से काफ़ी गंदी हो जाती है। तो फ़िलहाल तो अभी इसी अलमारी से काम चला रही हूँ, बाद में देखती हूँ क्या रहता है। और अभी इस वाले रूम का ना सारा काम हो गया है, अलमारी मैंने साफ़ कर ली है इसके, और इसके बाद ना अच्छे से रूम को भी साफ़ कर लिया था। रूम तो वैसे साफ़ ही था, लेकिन ये जो अलमीरा के ऊपर वाला जो खाली स्पेस होता है ना, ये इसको अच्छे से मैंने साफ़ किया था। तो बस यही छोटे मोटे जो थे ना काम थे, तो बस इस रूम की सफाई भी हो गई है। इसके बाद देखिए बच्चे आ गए ट्यूशन से, और अब मैं जो ये बाहर ये देखिए टेबल के ऊपर जो भी सामान फैला रखा है ना, ये सब उठाऊंगी। इस लॉबी को थोड़ा सा मैं साफ़ कर दूँगी बच्चों के स्कूल बैग वगैरह या यूनिफॉर्म वगैरह जो वो स्कूल से आते हैं तब उतारते हैं तो बस यहीं पड़ी रहती है। और उस टाइम मैं भी थोड़ी रेस्ट करती हूँ तो इतना ध्यान मैं भी नहीं देती हूँ। तो फ़िलहाल मैं अभी शाम के टाइम ही ये सब कुछ उठा लेती हूँ और फिर इसके बाद बनेगी चाय और उसके बाद मैं करूँगी अपनी डिनर की तैयारी और साथ के साथ ही मैं बच्चों को भी पढ़ाऊँगी। तो बच्चों को बिठा दिया था मैंने होमवर्क करने के लिए और पिछले कल ही ना ये दालें वगैरह लेके आए थे जो कि शादी से जाने के पहले ना मतलब सारा सामान जो है वो ख़त्म हो गया था। तो फिर सोचा था कि चलो क्यों ना हम आके ये सारा सामान जो है वो भरवाएँ। तो बस दालें वगैरह, राशन का जो भी सामान है ना वो ले आए हम। तो ये पिछले कल ही लेके आए थे, लेकिन दाल के डब्बे जो है ना वो तो साफ़ ही थे, लेकिन इसके ढक्कन जो है ना ऊपर से चिकने चिकने से हो जाते हैं। तो बस इनको भी मैंने सुबह ही धो के रख दिया था मतलब दोपहर से को मैंने धो के रख दिया था तो ये भी सूख गए थे। तो फिर सोचा कि क्यों ना अभी सबसे पहले ये दालों को रखने का ही मैं काम कर देती हूँ। तो इन सबको मैंने कंटेनर में डाल लिया है। और इस सारे काम से फ्री होके ना थोड़ा मतलब जो भी सामान मैंने लिया है ना इन सबको मैं रख लूँगी ना अच्छे से अरेंज करके। तो ये रहेगा कि किचन थोड़ी ना खाली खाली सी लगेगी, नहीं तो ये सारा सामान ऐसे बिखरा पड़ा है ना तो भरी भरी सी किचन लगती है और इतना स्पेस तो होता नहीं है किचन में कि ये सब कुछ ऐसे पटके रखें। तो बस फिर सबसे पहले मैं ये वाला काम ही निपटाने लग गई हूँ। इसके बाद फिर मैंने बनाई थी चाय और चाय के बाद फिर मैं डिनर की तैयारी करने लग गई थी क्योंकि जल्दी ही मैं डिनर की तैयारी कर ले रही हूँ ना, जल्दी अब बना के बच्चों को खिला देती हूँ। तो ये है कि टाइम से मैं उनको सुला देती हूँ। तो डिनर में मैं बना रही हूँ आज चने उड़द की दाल और सोचा तो मैंने चटनी बनाने का भी था कि चटनी भी बनाऊँगी, लेकिन मेरा गला इतना ख़राब है ना कि फिर सोचा कि नहीं रहने देती हूँ चटनी। क्यों थोड़े से लालच के पीछे अपना और मतलब तबीयत ख़राब करूँ, क्योंकि गला जब मेरा ख़राब होता है ना, अगर मैं परहेज़ ना करूँ तो फिर बड़ी दिक्कत आती है। और वैसे भी मुझे चावल नहीं खाने थे, लेकिन मेरे से बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा था चावल के बिना, क्योंकि तीन टाइम मैं रोटी नहीं खा सकती, स्पेशली गर्मियों में तो। तो इसलिए मैंने चावल ही खा लिए थे, जो कि मुझे मना है गले की दर्द की वजह से चावल खाने के लिए मना है मुझे, दही और खट्टी चीज़ें जो भी होती है। तो तो फिर सोचा ना कि क्यों मना मतलब चावल तो मैं खा ही रही हूँ तो चटनी रहने देती हूँ, कहीं और ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाएगी। क्योंकि चने उड़द की दाल के साथ ना जब तक चटनी मैं ना बनाऊँ ना तब तक मेरे को अच्छा नहीं लगता। चने उड़द की दाल ना चटनी से ही मेरे को अच्छी लगती है। लेकिन चलिए अब क्या करें, तबीयत थोड़ी ख़राब है तो थोड़ा परहेज़ करना पड़ेगा, ज़्यादा तो मेरे से नहीं किया जाता। तो दालें वगैरह रखने के बाद फिर हमने पी ली थी चाय और अब मैं आ गई हूँ डिनर की तैयारी करने के लिए। और देखिए बाहर अभी मतलब काफ़ी टाइम है, रात भी नहीं हुई है, अंधेरा हुआ नहीं है।
और मैं ना साढ़े सात बजे ठीक खाना बना के मैं फ्री हो गई थी और आठ बजे के मतलब आठ बजे से पहले पहले ना मैंने खाना भी खा लिया था, बच्चों को खिला दिया था। और बस ये था इनके सोने का, फिर ये रहता थोड़ा सोने का वेट रहता है इनका कि कब सोएंगे, क्योंकि इतनी जल्दी इनको भी नींद नहीं आती है। तो नौ बजे तक, ठीक नौ बजे तक मैंने इनको भी सुला दिया था। और फिर की थी इस वाली वीडियो की एडिटिंग, और इससे पहले तो मैं कर नहीं सकती क्योंकि इनका इतना शोर शराबा रहता है, इतना शोर ये मचाते हैं कि मतलब वॉइस ओवर करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है मेरे को फिर। तो देखिए दाल को मैंने धो के अच्छे से फिर इसको चढ़ा दिया था बॉईल होने के लिए। और बस इतने ही दाल बॉईल हो रही थी, इतने मैंने अपने मसाले तैयार कर लिए थे दाल बनाने के लिए। जो भी टमाटर, प्याज, लहसुन वगैरह जो भी मुझे कट करने थे वो मैं इस बीच में कर लेती हूँ। और जो भी शाम के बर्तन थे चाय वगैरह के या बच्चों के जो देखिए टिफ़िन वगैरह रखे हैं ना, इनको भी मैंने इसी बीच धो लिया था चाय पीने के बाद ही। और फिर लगी थी मैं खाना बनाने की तैयारी करने, क्योंकि टाइम था अभी, तो फिर सोचा क्यों ना बर्तनों को ही धो लेती हूँ, चाय वगैरह के बर्तन पड़े हैं उनको। और अभी मैंने सुबह ना आलू प्याज भी लिए थे, क्योंकि मैंने आपको बताया शादी से जाने से मतलब जब हम शादी में गए थे ना, उससे पहले सारा सामान जो था ना हमारा ख़त्म हो गया था। तो फिर पाँच से सात दिन के लिए जा रहे थे, तो ऐसा मतलब ये हुआ कि क्यों आलू प्याज अभी से लेके रख ले, हम आके ही ले लेंगे, क्योंकि ज़्यादा दूर तो जाना नहीं होता, गली में ही सब आलू प्याज वाले भी आते हैं और जो जो भी मतलब किराने की शॉप है ना वो भी पास में ही है, तो ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं है। इसलिए हम कोई भी सामान जो था भरवा के नहीं गए थे और आके ही सारा सामान जो है हमने लिया है। तो आलू प्याज भी हमने ले लिए थे सुबह, तो इनको भी बस रखने का टाइम मेरे को अभी मिला है। और ये जो आलू प्याज रखने का जो स्टैंड है ना, इसको मैं धो के ही गई थी, जाने से पहले धो दिया था मैंने, और जाने से पहले मतलब दो चार दिन पहले ही धोया था, तो ये साफ़ ही था। तो फिर बस फिर इसमें मैंने आलू प्याज भी रख दिए। दाल भी बॉईल हो रही थी और साथ के साथ ही मैं अपने ये छोटे मोटे जो भी काम है ना इनको मैं कर रही थी। और साथ ही बच्चों को भी पढ़ने बिठाया था, क्योंकि इनका भी होमवर्क इतना ज़्यादा हो जाता है। ट्यूशन से आते के साथ ही बैठ जाते हैं अपना होमवर्क करने, और जब तक सोने जाते हैं ना तब तक इनका होमवर्क ही चला रहता है, इतना होमवर्क है। और वैसे भी पहले का भी इनका काफ़ी छूटा हुआ है ना पाँच सात दिन का, तो वो भी है, तो इनको तो भी टाइम लगेगा वो सारा करने में, धीरे धीरे कर रहे हैं ये भी, तो इनको भी बीच बीच में देखना होता है पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं, तो बस वो भी साथ साथ चल रहा था। और यहाँ पे मैंने दाल को लगा दिया है तड़का, सिंपल सा तड़का मैं यहाँ पे टमाटर प्याज का जैसे लगाते हैं हम दाल को तड़का वैसे ही लगा रही हूँ।
तो चलिए इसी के साथ करती हूँ अपनी इस वाली वीडियो का भी एंड गाइस। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी है। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.